हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम कक्षा चार पर्यावरण अध्ययन की वर्कशीट हल करेंगे, सप्ताह उनतीस, पाठ छब्बीस, Fauji Wahida. तो चलिए वर्कशीट हल करते हैं। प्रश्न एक, निम्न चित्र में दर्शाई गई महिला का नाम बताइए। तो बच्चों, यहाँ पर चित्र में जो महिला दिखाई गई है, आपको उनका नाम लिखना है। उनके बारे में बताया गया है, वह उन महिलाओं में से एक है जिन्होंने नौसेना में काम किया है। वह परेड का नेतृत्व करने वाली पहली महिला थी, जो सशस्त्र बलों में एक बहुत बड़ा सम्मान है। तो बच्चों, आप पहचान ही गए होंगे, इनका नाम है वहीदा प्रिज्म। तो यहाँ पर हम लिखेंगे वहीदा प्रिज्म। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न दो, तीन रक्षा बलों का नाम लिखिए। तो बच्चों, यहाँ पर हम तीन रक्षा बलों के नाम लिखेंगे। पहला थल सेना, जिसे अंग्रेजी में आर्मी कहते हैं। दूसरा नौसेना, जिसे जल सेना भी कहते हैं और अंग्रेजी में नेवी कहते हैं। तीसरा वायुसेना, इसे अंग्रेजी में एयरफोर्स कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न तीन, आप देख सकते हैं कि यहाँ बादल बना हुआ है और उसमें कुछ शब्द लिखे हैं। दुरुस्त, जहाज, राजौरी, स्वस्थ, नौसेना, सरकारी, एमबीबीएस। आपको सही शब्द को खाली स्थान में सही जगह पर लिखना है। वहीदा प्रिज्म भारतीय डैश में लेफ्टिनेंट कमांडर थी, तो यहाँ पर हम लिखेंगे नौसेना। अगला है, वह जम्मू कश्मीर के डैश जिले के गांव की रहने वाली थी, तो यहाँ लिखेंगे राजौरी। उन्होंने अपनी स्कूली पढ़ाई डैश स्कूल, तो यहाँ लिखेंगे सरकारी, और जम्मू मेडिकल कॉलेज से डैश की, तो यहाँ लिखेंगे एमबीबीएस। एक नौसेना चिकित्सक के रूप में उनकी जिम्मेदारी यह सुनिश्चित करना था कि डैश, तो यहाँ पर लिखेंगे जहाज में हर कोई डैश और डैश रहे, तो यहाँ पहले खाली स्थान में दुरुस्त और अगले में स्वस्थ लिखेंगे। ये लिखने के बाद हम इसे इस प्रकार पढ़ सकते हैं। वहीदा प्रिज्म भारतीय नौसेना में लेफ्टिनेंट कमांडर थी। वह जम्मू कश्मीर के राजौरी जिले के गांव की रहने वाली थी। उन्होंने अपनी स्कूली पढ़ाई सरकारी स्कूल और जम्मू मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस की। एक नौसेना चिकित्सक के रूप में उनकी जिम्मेदारी यह सुनिश्चित करना था कि जहाज में हर कोई दुरुस्त और स्वस्थ रहे। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न चार, डॉक्टर वहीदा को परेड लीडर के तौर पर क्या कार्य करना होता था? तो यहाँ हम लिखेंगे डॉक्टर वहीदा को चार टुकड़ियों के आगे चलते हुए पूरी परेड को छत्तीस बार चिल्लाकर निर्देश देने होते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न पाँच, प्रिज्म क्या होता है और डॉक्टर वहीदा को यह नाम किसने दिया? तो यहाँ लिखेंगे, प्रिज्म ऐसा कांच होता है जो सात रंग दिखाता है। यह नाम वहीदा को उनके पिता ने दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। जीवन कौशल सप्ताह उनतीस, संकेत भाषा के आधार। हमने कई लोगों को देखा है जो हमारे आसपास गूंगे और बहरे हैं, लेकिन फिर भी वे संकेत भाषा नामक एक तकनीक के माध्यम से एक दूसरे से संवाद करने में सक्षम हैं। हमको सभी के संचार के अपने तरीकों के लिए सहानुभूति रखने और सम्मान करने के लिए इसके विषय में पता होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर छात्रों के लिए गतिविधियाँ दी गई हैं। प्रश्न एक, नमस्ते और धन्यवाद को सांकेतिक भाषा में समझाएं। तो यहाँ पर आपको नमस्ते और धन्यवाद को सांकेतिक भाषा में समझाना है। यह कार्य आप स्वयं करेंगे। आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ पर कुछ चित्र लगा दिए हैं, जिन्हें देखकर आप समझ सकेंगे कि सांकेतिक भाषा में नमस्ते और धन्यवाद को किस प्रकार समझाया जाता है। प्रश्न दो, भारत को सांकेतिक भाषा में व्यक्त करें। तो बच्चों, यहाँ पर आपको सांकेतिक भाषा में भारत को व्यक्त करना है। आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ पर कुछ चित्र लगा दिए हैं, जिन्हें देखकर आप आसानी से समझ सकेंगे कि भारत को सांकेतिक भाषा में किस प्रकार व्यक्त करना है। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.